जय हिंद दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे केमिकल कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन के जितने भी एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन है जो हमारे NEET के आने वाले NEET के एग्ज़ाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, इसीलिए बड़ा ध्यान से देखेंगे और इसी क्वेश्चन में से कोई क्वेश्चन आपके NEET में आ जाएगा। तो बहुत ही धमाकेदार को ये सीरीज आने वाला है, आप इसे इग्नोर नहीं कर सकते हैं। देखें, सबसे पहला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर वन बोल रहा है कि सबसे पहले देखो इंडोक्राइन सिस्टम से, इन्हीं टॉपिक बाई टॉपिक क्वेश्चन को उठाए हैं। सबसे पहले इंडोक्राइन सिस्टम से उठाए हैं, उसके बाद जो अगला टॉपिक है उससे उठाए हैं, ठीक है। तो सबसे पहला क्वेश्चन है dash are responsible for chemical coordination. इनमें से कौन है जो केमिकल कोऑर्डिनेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है? तो वो होता है हार्मोन। आपका राइट आंसर हो गया हार्मोन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number two, neural coordination is. Neural coordination कैसा होता है? तो नर्वस सिस्टम के द्वारा जो भी कोऑर्डिनेशन होगा वो बहुत फास्ट होगा एंड शॉर्ट लिव्ड होगा। तो राइट आंसर हो गया आपका टू नंबर कि फास्ट होगा एंड शॉर्ट लिव्ड, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है तीसरा नंबर, तो आपका यहाँ का राइट आंसर टू है। नेक्स्ट क्या है कि द डक्ट डक्टलेस ग्लैंड। तो डक्टलेस ग्लैंड किसको बोलते हैं? जो जितने भी हार्मोन रिलीजिंग ग्लैंड है सभी के सभी डक्टलेस ग्लैंड होते हैं, और जितने भी एंजाइम रिलीजिंग ग्लैंड है वो डक्टफुल ग्लैंड होते हैं। यानी यहाँ पे डिफरेंस है कि डक्टफुल ग्लैंड और डक्टलेस ग्लैंड, जितने जिसमें डक्ट होगा वो एंजाइम रिलीज करेगा, जिसमें नहीं होगा वो हार्मोन रिलीज करेगा। तो चलते हैं, तो इस, इस इसी पे ऑप्शन देखते हैं। पहला ऑप्शन बोल रहा है कि the produce non nutrient intercellular messenger, बिल्कुल सही बात है, हार्मोन की बात कर रहा है, hormone non cellular intercellular non nutrient intercellular messenger, ये बिल्कुल सही है। Are found only in Chordata, बिल्कुल गलत है। एब्सेंट इन ह्यूमन बीइंग नहीं। कोल्ड एक्सोक्राइन, एक्सोक्राइन ग्लैंड नहीं, ये तो इंडोक्राइन ग्लैंड होगा, ये एक्सोक्राइन ग्लैंड नहीं होगा, क्या होगा? इंडोक्राइन ग्लैंड, इंडोक्राइन ग्लैंड, ठीक है। राइट आंसर वन हो गया। नेक्स्ट देखो, चूज द इनकरेक्ट स्टेटमेंट, इनमें से इनकरेक्ट स्टेटमेंट को चूज करना है। Hormones are required in a trace amount, बिल्कुल सही है। हार्मोन्स आर इंट्रासेलुलर मैसेंजर, देखिए यहीं पे देखिए, यहाँ पे पहला ऑप्शन में इंटरसेलुलर मैसेंजर था, क्या था यहाँ पे? इंटरसेलुलर मैसेंजर। यहाँ पे क्या बोल दिया है? इंट्रासेलुलर। देखिए इंट्रासेलुलर मतलब उसी सेल का मैसेंजर, इंटर मतलब इन बिटवीन, दो के बीच। तो हार्मोन होता है क्या? इंटरसेलुलर मैसेंजर, नॉट इंट्रासेलुलर। तो यही ऑप्शन गलत है। Hormone are secreted by endocrine gland, ये सही है, ये सही है। Hormones are secreted by responsible to the particular stimulus, ये भी सही है। मतलब यहाँ पे इंटर होना चाहिए था तो इंट्रा हो गया, इसलिए दो नंबर गलत है। तो राइट आंसर टू हो गया इसका। नेक्स्ट देखो, अब देखते हैं ह्यूमन एंडोक्राइन सिस्टम से कुछ क्वेश्चन दिया हुआ है। The glands present in the brain are, यानी ऐसे ग्लैंड जो ब्रेन में प्रेजेंट होता है वो क्या क्या है? तो वो है hypophysis and pineal gland, hypophysis and pineal gland, ये ब्रेन में प्रेजेंट होता है, ठीक है। तीन नंबर आंसर है। नेक्स्ट देखो, the two glands located in the neck region are, यानी कि दो ग्लैंड्स जो नेक रीजन में प्रेजेंट होता है वो थायराइड ग्लैंड होता है और पैराथायरॉयड ग्लैंड होता है। आंसर हो गया वन। नेक्स्ट है the hypothalamus form a important link between, यानी हाइपोथैलेमस जो है इम्पोर्टेंट लिंक फॉर्म करता है किसके किसके बीच में? तो वो है nervous system and endocrine system, nervous system and endocrine system. Very good question है, आंसर थ्री हो गया। नेक्स्ट है द न्यूरो सेक्रेटरी सेल, यानी ऐसे सेल जो कुछ सेक्रेट करता है, यानी इम्पल्स का ट्रांसफ़र नहीं करेगा, ये किस में होता है? हाइपोथैलेमस में होता है, पढ़े होंगे। ऑफ हाइपोथैलेमस लिखा हुआ भी है, the neuro secretory cell of hypothalamus which produce hormone are called, तो उसको न्यूक्लियाई बोलेंगे। क्या बोलेंगे? न्यूक्लियाई। तो राइट आंसर टू हो गया, ठीक है। देखो <clears throat> जितने भी नर्वस सिस्टम होते हैं उसका इम्पल्स का ट्रांसफ़र करना होता है, जबकि न्यूरो सेक्रेटरी सेल उसको बोलते हैं ऐसे नर्वस न्यूरॉन्स जो क्या करता है, हार्मोन रिलीज करता है, हार्मोन सेक्रेट करता है, हार्मोन प्रोड्यूस करता है, उसको क्या बोलते हैं? न्यूरो सेक्रेटरी सेल। कहाँ होता है? हाइपोथैलेमस में होता है, ठीक है। हाँ, जो ऑक्सीटोसिन और वैसोप्रेसिन वहाँ पे सेक्रेट करके पोस्टीरियर पिट्यूटरी में भेज देता है, वहाँ पे स्टोर होता है। नो नाइन नंबर देखो, hypothalamic hormone directly regulate the synthesis of synthesis and secretion of. यहाँ पे क्वेश्चन है कि hypothalamic hormone directly regulate the synthesis and secretion of, तो किसको रेगुलेट करता है? तो राइट आंसर आपका हो जाएगा पिट्यूटरी हार्मोन को, पिट्यूटरी हार्मोन को। जो पिट्यूटरी, देखो ये है हाइपोथैलेमस, यहाँ पे पिट्यूटरी ग्लैंड है, ठीक है। ये हो गया आपको एंटीरियर पिट्यूटरी, ये हो गया पोस्टीरियर पिट्यूटरी, तो यही हाइपोथैलेमस रेगुलेट करता है, ठीक है। चलिए, Somatostatin inhibit the release of, यानी सोमैटोस्टैटिन जो है इनहिबिट करता है रिलीज ऑफ, किसके रिलीज को रोकता है? तो वो है ग्रोथ हार्मोन को रोकता है, ठीक है।
नेक्स्ट आंसर हो जाएगा four. Next, growth releasing hormone stimulate dash to release dash. तो ग्रोथ स्टिमुलेटिंग हार्मोन जो है, ग्रोथ रिलीजिंग हार्मोन जो है ये स्टिमुलेट करता है पिट्यूटरी ग्लैंड्स को टू रिलीज गोनाडोट्रोपिन। तो आंसर हो जाएगा टू नंबर, आंसर टू हो गया। Next, which of the following is under direct control of neurosecretory cell, यानी इनमें से कौन है जो डायरेक्टली न्यूरोसेक्रेटरी सेल के कंट्रोल में होता है? तो pars distalis and pars intermedia नहीं, pars intermedia and pars nervosa नहीं। ओनली जो होता है पार्स नर्वोसा किसके कंट्रोल में होता है? तो वो न्यूरोसेक्रेटरी सेल के कंट्रोल में होता है। तो राइट आंसर सीधा सीधा थ्री हो जाएगा, सारा का सारा एनसीईआरटी का लाइन है। <clears throat> आंसर थ्री हो गया, ठीक है। Next, the neuro endocrine gland, neuro endocrine structure is, तो ये जो न्यूरो एंडोक्राइन स्ट्रक्चर क्या होता है? तो हाइपोथैलेमस, इसको हाइपोथैलेमस को भी बोल सकते हैं कि न्यूरो एंडोक्राइन स्ट्रक्चर, एक नंबर आंसर है। नेक्स्ट देखो, adenohypophysis in human consist of two portion. तो एडिनो हाइपोफाइसिस में दो पोर्शन होता है, क्या क्या होता है? Pars intermedia and pars distalis होता है। राइट आंसर टू हो जाएगा, pars intermedia and pars distalis. Next, the hormone not released by pars distalis in the man is, यानी कि इनमें से कौन सा हार्मोन है कि पार्स डिस्टालिस के द्वारा ह्यूमन बीइंग में यानी मैन में रिलीज नहीं होता है? Growth hormone, prolactin, melanocyte stimulating hormone, यही तो यही तो यही तो है आंसर थ्री, ये पार्स इंटरमीडिया से रिलीज होता है। नेक्स्ट आंसर हो गया थ्री इसका। नेक्स्ट देखो, melanocyte stimulating hormone in a man is released by, तो मेलानोसाइट स्टिमुलेटिंग हार्मोन जो है ह्यूमन बीइंग में किस, वही वाला क्वेश्चन आ गया जो यहाँ पे इससे पहले वाला बोल रहा है कि ये जो है डिस्टालिस से नहीं होगा, सेक्रेट नहीं होगा, तो यहाँ पे बोल रहा है तो किससे होगा? तो पहली बात डिस्टालिस गलत, हाइपोथैलेमस गलत, पार्स इंटरमीडिया और पार्स नर्वोसा में आंसर होगा कुछ, तो आंसर आपका हो जाएगा पार्स इंटरमीडिया। क्या हो जाएगा? पार्स इंटरमीडिया, नर्वोसा नहीं। तो इसी से क्या होता है, पार्स इंटरमीडिया से melanocyte stimulating hormone released out होता है, ठीक है, किसमें? तो मेन में। आंसर फोर।
Next, the hormone which promote protein anabolism, absorption of calcium from the bowels and retard use of retard use of blood glucose for ATP production. तो इसका राइट आंसर सीधा सीधा ग्रोथ हार्मोन हो जाएगा, इतना सोचना नहीं है। एनसीईआरटी का लाइन है उठा के डाल दिया है। Next, dwarfism occurs when there is, तो ड्वार्फिज्म किस किस कारण से हो सकता है? तो देखो over secretion of growth hormone, तो ग्रोथ हार्मोन का ओवर सेक्रेशन होगा तो हाँ बिल्कुल सही बात, ड्वार्फिज्म नहीं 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 नहीं, तो गैंगेटिज्म हो जाएगा, लो सेक्रेशन से होना चाहिए। तो एक नंबर गलत है। दूसरा देखो under secretion of growth hormone, हाँ बिल्कुल सही है, अंडर सेक्रेशन मतलब कम होना, नॉर्मल से कम सेक्रेट होना है, तो ये सही है, ड्वार्फिज्म हो जाएगा। तीसरा नंबर देखते हैं, तीसरा नंबर, तीसरा नंबर है कि ओवर सेक्रेशन ऑफ सोमैटोस्टैटिन, हाँ ये भी सही है, तो दो नंबर तीन नंबर सही है, दो नंबर तीन नंबर सही है। चार देख लेते हैं, अंडर सेक्रेशन ऑफ सोमैटो, नहीं ये गलत है, तो यानी ये दोनों सही है, दो और तीन सही है। कहाँ पे है? तीन नंबर पे है, तीन नंबर पे है, तो ये आंसर क्या आ जाए? तीन नंबर पे हो, तीन नंबर सही है। Excess of which hormone is responsible for gigantism, यानी कि गैंगेटिज्म जो होता है वो किस हार्मोन के एक्सेस के कारण होगा, जिसको एक्रोमेगाली हम ये एडल्ट में होता है और चाइल्ड में गैंगेटिज्म होता है, तो वो होता है ग्रोथ हार्मोन। क्या होगा? ग्रोथ हार्मोन, आंसर वन हो जाएगा। नेक्स्ट, प्रोलेक्टिन एक्टिवेट्स, तो प्रोलेक्टिन किसको एक्टिवेट कर रहा है ये जानना है हमें, ठीक है। तो प्रोलेक्टिन जो है growth of breast and secretion of milk in mammary gland, तो आंसर हो जाएगा वन, एक नंबर सही है। Next, ACT adrenocorticotropic hormone control the secretion of, ACTH किसके सेक्रेशन को कंट्रोल करता है? तो ग्लूकोकोर्टिकोइड्स, आंसर हो गया glucocorticoids. Next, if X is a hormone which control the carbohydrate metabolism in the body and Y is the hormone which control the secretion of X, then X, X and Y are. हाँ, क्वेश्चन तो बड़ा इम्पोर्टेंट है। यहाँ बोल रहा है कि X कोई हार्मोन है जो कंट्रोल करता है कार्बोहाइड्रेट के मेटाबॉलिज्म का, तो हमें जानना है कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म को कौन कंट्रोल करता है, तो वो हार्मोन होता है ग्लूकोकोर्टिकोइड्स। अब लिखा इन द बॉडी, ठीक है, and Y is hormone control the secretion of X, और इसका यानी ग्लूकोकोर्टिकोइड का सेक्रेशन कौन कंट्रोल करता है, तो ACTH एडिनोकोर्टिकोट्रोपिक हार्मोन। तो आंसर रिस्पेक्टिवली यही दिया है, तो आंसर हो जाएगा two number, sorry three number.
नेक्स्ट, एक्स, कुछ एक्स है जो ग्रोथ हार्मोन के प्रेजेंस में वाई बनता है, फिर ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन प्रेजेंस में जेड बनता है, तो ये इसका आंसर क्या हुआ? मतलब एक्स क्या है? हाइपोथैलेमस है, क्योंकि उससे क्या निकलता है? गोनाडोट्रोपिक रिलीजिंग हार्मोन निकलता है, और किसको? पिट्यूटरी ग्लैंड को टारगेट करता है। पिट्यूटरी ग्लैंड से क्या निकलता है? एलएच निकलता है और टेस्टिस और ओवरी को टारगेट करता है। टेस्टिस से स्पर्मेटोजेनेसिस कराता है, ओवरी से ओवुलेशन कराता है। तो आंसर हो जाएगा तीन number. Next, in females LH stimulate, यानी फीमेल के केस में एलएच क्या स्टिमुलेट करता है? तो कॉर्पस लुटियम को, in the ovary and secrete progesterone respectively. बिल्कुल सही बात है। आंसर क्या हो जाएगा? फोर नंबर। ठीक। Next, Graafian follicle get converted into dash. तो ग्राफियन फॉलिकल किस में कन्वर्ट हो जाता है? तो कॉर्पस लुटियम में। After ovulation under the effect of, तो ओवुलेशन किससे होता है? तो ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन ओवुलेशन कराता है। आंसर हो जाएगा टू। ठीक। अगला क्वेश्चन देखो, which of the following is incorrect with respect to neurohypophysis. Neurohypophysis के रिस्पेक्ट में कौन सा इनकरेक्ट है? ठीक है, तो neurohypophysis is also called pars nervosa, सही बात है। It is synthesis two hormone oxytocin and vasopressin, बिल्कुल गलत बात है भाई, ये तो हाइपोथैलेमस से सेक्रेशन होता है इसका, सॉरी सिंथेसिस होता है, लेकिन ये जमा कहाँ पे रहता है? पोस्टीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड पे। तो ये आंसर ऑप्शन हमको गलत लग रहा है। तीसरा देखो, it receive neuro hormones directly from the neurosecretory cell, बिल्कुल सही बात है। तीसरा नंबर भी सही, पहला भी सही, दूसरा गलत है। चौथा देख लेते हैं, it comprises twenty five percent percent of pituitary gland, बिल्कुल सही है, आंसर टू हो जाएगा। एंड क्वेश्चन देखते हैं, ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन देखा जाए, पी कोई पार्ट है, is a small round reddish structure located in the dorsal side of brain, forebrain. तो फोर ब्रेन के डोर्सल साइड में क्या लोकेटेड रहता है? तो वो होता है pineal gland. It it contain stalk and release hormone Q which control the diurnal diurnal rhythm. तो डायूरेनल रिदम को कौन कंट्रोल करता है? तो मेलानो मेलाटोनिन, यानी कि स्लीप वेक साइकिल को कंट्रोल करता है। तो पी एन क्यू क्या हो जाएगा? तो पिनियल ग्लैंड एंड मेलाटोनिन हो जाएगा। कितना आसान क्वेश्चन है, एनसीईआरटी का लाइन उठा कर दे दिया है, आंसर थ्री हो गया है।
अगला देखो, a hormone which maintain BMR, basal metabolic rate, regulate the metabolism of protein and erythropoiesis is. तो बसल मेटाबॉलिक रेट को मेंटेन करता है और रेगुलेट करता है मेटाबॉलिक मेटाबॉलिज्म ऑफ प्रोटीन को एंड इरिथ्रोपोएसिस को। तो वो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा, वो होता है हार्मोन थायरोक्सिन। क्या होता है, थायरोक्सिन। आप भी साथ में बनाएंगे, I think बना ही रहे होंगे आप। आपका कितना सही है कमेंट बॉक्स में डाल दीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, cretinism are sorry cretinism can be prevented और cured by administration of. तो किस किसके एडमिनिस्ट्रेशन से ये क्रिएटिनिज्म कंट्रोल किया जाता है, प्रिवेंट किया जाता है, तो वो होता थाइमोसिन। आंसर हो गया फोर। अगला देखेंगे, a gland X is present over the surface of another gland Y. हाँ बिल्कुल, बात तो एकदम डेंजर है। ये क्वेश्चन आसान है लेकिन डेंजर लग रहा है। बोल रहा है कि कोई एक्स ग्लैंड है जो वाई के सरफेस से प्रेजेंट है, तो वाई के सरफेस पे क्या हो सकता है आप देखते हैं। And later secrete the hormone that control the metabolism of protein, fat, carbohydrate, X and Y. Parathyroid gland जो होता है, पैराथायराइड पैराथायराइड जो ग्लैंड होता है वो कहाँ होता है, तो थायराइड ग्लैंड के ऊपर होता है। और ये क्या करता है कि metabolism protein, fat and carbohydrate को कंट्रोल करता है, हार्मोन रिलीज करता है। आंसर सही है, बिल्कुल सही है, ए नंबर सही है, एक नंबर, ठीक है। नेक्स्ट देखो, Ram has high level of calcium in his blood. कोई राम है, नाम दे दिया ऐसे कुछ भी, बोला कि उसके ब्लड में एक्सेस अमाउंट में हाई लेवल ऑफ क्या है, ब्लड कैल्शियम है। तो excess of which hormone can be cause this effect, यानी कौन सा हार्मोन बढ़ गया है जिसके कारण क्या हो रहा है, उसके कैल्शियम ब्लड में कैल्शियम लेवल बढ़ गया है, तो होगा पारा पैराथॉर पैराथॉर्मोन है, पैराथॉर्मोन है। आंसर थ्री हो जाएगा। नेक्स्ट है कि प्रोजेस्ट्रोन एंड स्टेरॉइडल्स आर, ये क्या होता है, किस तरह का हार्मोन है प्रोजेस्ट्रोन स्टेरॉइडल, तो ये है स्टेरॉइड हार्मोन। क्या है, स्टेरॉइड हार्मोन। एक होता है प्रोटीन डेरिवेटिव, एक होता है स्टेरॉइड डेरिवेटिव, तो ये स्टेरॉइड वाला हार्मोन है, तो फोर हो जाएगा आंसर। नेक्स्ट है hormone of heart, liver, kidney, gastrointestinal tract and mechanism of hormone action. इससे कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं, उसको देखते हैं। क्वेश्चन कह रहा है एंजियोटेंसिन एक्स, एक्स के प्रेजेंस में वो क्या बन जाता है, एंजियोटेंसिन वन में कन्वर्ट हो जाता है। तो किसके प्रेजेंस में, वो होता है रेनिन के प्रेजेंस में। कौन सा हार्मोन था, रेनिन के प्रेजेंस में। तो यहाँ पे एक्स पूछ रहा है, तो एक्स क्या होगा, रेनिन होगा, ठीक है। ये हार्मोन है और ये इंजाइम है, याद रखेंगे। आंसर थ्री हो जाएगा।
Secretin promote the release of, secretin जो है प्रमोट करता किसके रिलीज को, तो water and bicarbonate ion in pancreatic juice. Answer हो जाएगा water and bicarbonate ions in pancreatic juice, 3 number answer है। Next, CCK cholecystokinin secreted by duodenum, simple सी बात है, ड्यूडेनम, आंसर 1 हो गया। Next, which on which of the following horm-, uh, hormone receptor complex of the cell membrane, तो कौन सा हार्मोन का होता है रिसेप्टर प्रेजेंट सेल मेम्ब्रेन में, तो वो है इंसुलिन का, ठीक है। वहाँ पे कुछ ग्राफ दिया हुआ है और, अ, फिगर दिया हुआ है, उसमें जाके आप समझ सकते हैं। आप कहीं भी पढ़े होंगे, अच्छे से पढ़े होंगे, पढ़ाया होगा आपको। तो ये तो था भाई बूस्टर क्वेश्चन जो आपके NEET के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। इतना क्वेश्चन कर लीजिए, NEET के लाइन बाय लाइन से क्वेश्चन उठाया गया है, इसी में से कोई क्वेश्चन आ जाए। जय हिंद दोस्तों, आज से इकोलॉजी का पॉपुलेशन एंड एनवायरमेंटल फैक्टर में जितने भी क्वेश्चन होते हैं एंड PYQ है जो पूछा गया है एग्ज़ाम में, चाहे वो NEET में पूछा गया हो या AIIMS में पूछा गया हो एंड JIPMER में पूछा गया हो, यानी एक ही क्वेश्चन को बार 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 पूछता है। और मैक्सिमम चांस है कि आने वाले एग्ज़ाम का, NEET का जो एग्ज़ाम है 2023 हो, 24 हो, 25 हो, यही सारे क्वेश्चन रिपीट होने की संभावनाएँ मैक्सिमम है। इसीलिए आप थोड़ा ध्यान से देखेंगे और इसका पीडीएफ डाउनलोड करके रख लेंगे। और आपको इसका पीडीएफ कहाँ मिलेगा, तो पीडीएफ के लिए टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे इसका पीडीएफ मिल जाएगा। कमेंट बॉक्स में जाइए या फिर डिस्क्रिप्शन में जाके चेक कीजिए, आपको पीडीएफ का लिंक मिलेगा। तो सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 1 क्या कह रहा है, ecology is connected with the study of. तो यहाँ पे जो क्वेश्चन है तो इकोलॉजी का डिफिनेशन से ही क्वेश्चन है। यह JIPMER में पूछा गया था 1989। JIPMER के साथ साथ डिफरेंट डिफरेंट टाइप के एग्जाम में पूछा गया है ये क्वेश्चन, ठीक है। तो बोल रहा है कि इकोलॉजी कनेक्ट है किसके साथ, तो environmental factor, plant adaptation, effect of plant on environment, बिल्कुल सही बात, यानी कि ए बायोटिक एंड एबायोटिक के साथ जो उसका इंट्रैक्शन है उसके बीच का जो ये इफेक्ट है वो बोल रहा है। तो इसका मतलब क्या हुआ, इन्वायरमेंटल फैक्टर, प्लांट का adaptation and effect of plant on environment, यानी बायोटिक और एबायोटिक के बीच का इंट्रैक्शन। तो सभी के सभी जो है ऑप्शन सही है, इसका मतलब ऑल this above answer सही हो जाएगा। तो आंसर हो गया डी।
नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। क्वेश्चन देखिए कितना बार पूछा गया है। देखिए के सी ई टी में पूछा गया है, JIPMER में पूछा गया है, यही क्वेश्चन AIIMS में पूछा गया है और यही question H P P M D ने हरियाणा पी एम डी में पूछा गया है। मतलब NEET में भी ये क्वेश्चन पूछा गया है। आप सोच सकते कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो जान लीजिए आने वाले NEET का जो एग्ज़ाम है उसमें भी यह क्वेश्चन रिपीट होने की संभावनाएं मैक्सिमम है। तो क्वेश्चन कह रहा है कि ecology is the study of relationship, तो यानी कि किसके किसके बीच का रिलेशनशिप है। इकोलॉजी में किसके बीच हम रिलेशनशिप को पढ़ते हैं, यानी बायोटिक और एबायोटिक के बीच में इंटरेक्शन पढ़ते हैं, एंड बायोटिक बायोटिक के बीच में इंटरेक्शन पढ़ते हैं, एंड बायो एबायोटिक एबायोटिक के बीच में इंटरेक्शन पढ़ते हैं। तो यहाँ पे हम ऑप्शन के हिसाब से आंसर देखते हैं क्या है। पहला ऑप्शन है मेंबर्स ऑफ फैमिली, गलत बात है। मेन एंड एनवायरनमेंट, ये थोड़ा सा सही लग रहा है, पूरी तरह से सही नहीं है, ठीक है। उसके बाद सी नंबर देखिए ऑर्गेनिज्म एंड एनवायरनमेंट, यानी किसी भी ऑर्गेनिज्म का एनवायरनमेंट के साथ क्या इंटरेक्शन है, यही तो इकोलॉजी है। इसका मतलब हो गया कि आपका राइट आंसर पूरी तरह से सही कौन है, तो सी नंबर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यह क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, देखिएगा। Choose the correct combination of labelling in aquatic zone, यानी सबसे ऊपर वाले जोन का नाम क्या है, साइड वाले जोन का नाम क्या है, और यह बीच में जो अंदर है उसका नाम क्या, सबसे नीचे जो है उसका नाम क्या, जहाँ तक लाइट तक नहीं पहुँच पाती है उस जोन का नाम क्या है, यानी समुद्र तल की बात कर रहे हैं। तो यहाँ सबसे नीचे वाला का नाम है बेंथिक जोन। क्या नाम है? बेंथिक जोन नाम है, बेंथिक, बेंथिक जोन। मतलब डी क्या होगा? बेंथिक जोन होगा। तो सबसे पहले बेंथिक जोन डी में खोजा जाए। देखो डी में यहाँ लेमेंटिक जोन गलत, एंड ये डी का देखो तो यहाँ पे दिया है प्रोफंडल जोन गलत। अब देखिए डी का दिया है सी में बेंथिक जोन सही, यहाँ लिटोरल जोन गलत, यहाँ बेंथिक जोन सही। मतलब या तो ए होगा या तो सी होगा, ठीक है। तो हमें पता है जो साइड वाला जो जोन होता है ए वाला पार्ट, ये क्या होता है, तो ये होता है लिटोरल जोन बोलते हैं। और ये वाला पार्ट जो बीच वाला है यानी बी वाला ऊपर वाला पार्ट जहाँ पे डायरेक्ट लाइट पड़ती है, तो उस, उस जोन को हम बोलते हैं लिमेंटिक जोन। तो लिटोरल जोन कौन सा है? ए नंबर। लिमेंटिक जोन कौन सा है? B number. इसका मतलब हो गया कि सी क्या हो जाएगा, तो प्रोफंडल जोन हो जाएगा। तो इन आंसर क्या होगा आपके हिसाब से, तो आंसर ए में, सी में देखिए, ए को बोल रहा लिटोरल जोन एंड बी को बोल रहा है लिमेंटिक जोन, सही बात है। एंड सी को बोल रहा है प्रोफंडल जोन, सही बात है। डी को बोल रहा है बेंथिक जोन, यह भी सही है। इसका मतलब है कि ऑप्शन सी करेक्ट है, ऑप्शन सी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, होम्योस्टेसिस क्या है? होम्योस्टेसिस होता है कि tendency, tendency of, tendency of biological system to resist the change, यानी कि आपके इन्वायरमेंट में, यानी कि वहाँ पे टेम्परेचर चेंज हो रहा है तो आप उसके साथ अपना टेम्परेचर चेंज नहीं करेंगे। उस टेम्परेचर में अपना बॉडी टेम्परेचर को किस तरह मेंटेन रखते हैं या सॉल्ट कंसंट्रेशन को किस तरह मेंटेन रखते हैं, वही तो होम्योस्टेसिस है। अगर आप सराउंडिंग टेम्परेचर के साथ, एम्बिएंट एनवायरनमेंट के साथ आप अगर अपने आप को चेंज कर लेते हैं तो होम्योस्टेसिस मेंटेन नहीं कर रहे हैं। अगर नहीं करते हैं चेंज और अपना बॉडी टेम्परेचर को बैलेंस रखते हैं तो आप मतलब होम्योस्टेसिस करते हैं। तो इसी से आंसर खोजना पड़ेगा। देखिए सबसे पहला ऑप्शन है tendency of biological system to change with change in environment, बिल्कुल गलत बात है कि वो इन्वायरमेंट का अगर चेंज हो रहा है तो उसके साथ अपना भी चेंज कर लेना बिल्कुल ही होम्योस्टेसिस नहीं है। ठीक है, बी नंबर क्या है, tendency of biological system to resist the change, यानी कि बायोलॉजिकल सिस्टम में जो चेंज हो रहा है उसको रेसिस्ट करना, यही तो होम्योस्टेसिस है। इसका मतलब क्या हो गया, आंसर बी सही है, आंसर बी सही है। Next question, study of inter relationship between organism and their environment, यानी कि कोई भी ऑर्गेनिज्म है, यानी बायोटिक हो एंड their environment यानी एबायोटिक हो, यानी बायोटिक और एबायोटिक के बीच में इंटर रिलेशनशिप जो है, इंटरेक्शन जो है, इसी को हम इकोलॉजी बोलते हैं। अगर यही अगर आता है फंक्शनल रोल पूछता तो इकोसिस्टम हो जाता। तो यहाँ पे क्या पूछ रहा है, सिर्फ और सिर्फ इंटर रिलेशनशिप पूछ रहा है, इसका मतलब आंसर इकोलॉजी हो जाएगा। डिफिनेशन से ही क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, study of inter relationship between a species, कोई खास स्पेसीज या इंडिविजुअल की बात कर रहा है, and its environment in all stage of its life cycle, यानी उसके कोई भी स्पेसीज का लाइफ साइकिल का हर एक स्टेज में, हर एक स्टेज में अगर क्या होता है, इंटर रिलेशनशिप होता है इन्वायरमेंट के साथ, तो उसको हम क्या बोलेंगे, उसके लिए क्या टर्म यूज़ करेंगे। तो यह एक डिफिनेशन ही है, आपको लिख के याद कर लेना है। तो राइट आंसर है सही ऑटो इकोलॉजी क्या बोलेंगे? Auto ecology. ऑटो इकोलॉजी में मतलब क्या होता है, कोई भी स्पीसीज है, कोई भी स्पीसीज है वो एनवायरनमेंट के साथ जब तक जीवित रहेगा पूरे लाइफ साइकिल में इंटरेक्शन में रहेगा, उसको ऑटो इकोलॉजी बोलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन कह रहा है study of inter relationship between group of organism. वहाँ इससे पहले क्या पढ़ रहे थे कि सिंगल ऑर्गेनिज्म की बात कर रहे हैं, यहाँ पे group of organism, entire community and its environment, यानी ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म जो है यानी पूरा कम्युनिटी है एनवायरनमेंट के साथ अगर, अगर क्या रहता है इंटर रिलेशनशिप में, इंटर रिलेशनशिप है तो उस, उसके लिए क्या टर्म यूज होता है, तो वो होगा सीन इकोलॉजी, याद कर लीजिएगा, डी नंबर सही है। उसके बाद है इकोलॉजी वाज कनेक्ट बाय, यानी कि इकोलॉजी टर्म किसने दिया था, तो हैकल ने दिया था। अगर यहाँ पे राइटर आंसर रहता तो राइटर मारते, ठीक है, आंसर बी हो गया। Next question, the sum total of population of the same kind of organism constitute. तो क्या बोला, सम टोटल ऑफ पॉपुलेशन, यानी पहले क्या हुआ, ऑर्गेनिज्म से मिलके क्या बना, पॉपुलेशन। अब पॉपुलेशन से मिलके क्या बनेगा, तो वो बनेगा कम्युनिटी। सॉरी क्या बोला, sum total of the population of same kind of organism constitute, हाँ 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 नहीं, यानी कि टोटल पॉपुलेशन में एक ही काइंड का पॉपुलेशन, एक ही, एक ही काइंड का क्या होना चाहिए, तो स्पेसीज होना चाहिए। तो आंसर डी से होगा, ना कि सी से होगा, ठीक है, यानी आंसर क्या है, डी सही है। उसके बाद है सीन इकोलॉजी क्या होता है, synecology is the study of, तो किसके किसके बीच का स्टडी है सीन इकोलॉजी। तो इससे पहले हम पढ़े हैं कि सीन इकोलॉजी क्या होता है कि biotic, biotic community in relationship to the environment, यानी जो बायोटिक कम्युनिटी है वो एनवायरनमेंट के साथ रिलेशनशिप में है, यानी कि उसका इंटर रिलेशनशिप है या इंटरेक्शन है, इसीलिए उसको सीन इकोलॉजी बोलेंगे। तो आंसर क्या हो गया, डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है EP ephemerals are a type of xerophytes. किस टाइप का जीरोफाइट है, एक्स्ट्रा क्वेश्चन है, मैक्सिमम नहीं चांस है लगभग पूछने का, फिर भी एक बार देख लीजिए क्योंकि बार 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 ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो ये होता है ड्रॉट स्केपिंग, आंसर ए सही है। Next question, which character is not present in the xerophyte, यानी जीरोफाइट में कौन सा करेक्टर प्रेजेंट नहीं होता है, वी वी आई मारो इसमें, ये क्वेश्चन आएगा, आएगा मतलब आएगा। थिक क्यूटिकल होता है, होता है बिल्कुल होता है। तो वेल डेवलप्ड मैकेनिकल टिश्यू, वेल डेवलप मैकेनिकल टिश्यू बिल्कुल होता है, and well develop conducting tissue ये भी होता है। स्पॉन्जी पेरेनकाइमा यही नहीं होता है, ये स्पॉन्जी पेरेनकाइमा एक्वेटिक प्लांट में होता है, जीरोफाइट में नहीं होता है। इसका मतलब आंसर डी हो गया। Next question, the leaves of desert plant are not thorn torn away by high wind velocity because, यानी कहने का मतलब वहाँ का ये डेजर्ट प्लांट का जो लीफ है वो टूटता नहीं है, जबकि वहाँ पे बहुत ज़्यादा स्पीड में हवा चल रही है। क्यों नहीं चल, क्यों नहीं टूटता है? क्योंकि उस पर स्क्लेरेन्काइमा जो है उसको एक्स्ट्रा मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करता है। तो देखिए आंसर कहाँ है, स्पाइन नहीं, बेंडिंग टुवर्ड्स अपोजिट साइड नहीं, sclerenchymatous tissue that provide extra mechanical support. तो आंसर हो जाएगा सी। तो राइट आंसर सही भी क्या है, सी है। Next question, abyssal zone in ocean has, extra question है, मैक्सिमम चांस है कि नहीं पूछा जाएगा, फिर भी देख लिया जाए। जहाँ पे लाइट नहीं होता है, नो सनलाइट बट कंटेन, वहाँ पे कंज्यूमर होगा, डिकम्पोजर होगा। ठीक है, आंसर ए सही है। The factor related to structure of earth surface is, earth surface के स्ट्रक्चर से कौन सा फैक्टर रिलेटेड है? Edaphic factor, biotic factor, temperature and topography. तो अर्थ से, अर्थ के सरफेस से रिलेटेड है, यानी the study of surface of earth यानी लेयर ऑफ अर्थ, उसको बोलते हैं टोपोग्राफी। तो कौन सा वर्ड रिलेटेड है? तो डी है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद कर लीजिएगा। बी एच यू 1995 में पूछा गया था, सी पी पी एम टी में 2000 में पूछा गया था, बी आई एच में 2001 में पूछा गया था। तो मैक्सिमम चांसेस है कि ये क्वेश्चन आएगा, क्योंकि यह NEET एन सी ई आर टी में, अभी के एन सी ई आर टी में दिया हुआ है। ठीक है, तो आंसर डी हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, which one lacks both root and stomata, इनमें से किसमें रूट और स्टोमेटा नहीं होगा? तो भाई जिस जो प्लांट जो प्लांट जो है किसमें पाया जाएगा? आ, वाटर में पाया जाएगा, तो उसमें रूट की कोई आवश्यकता नहीं है एंड स्टोमेटा की भी कोई ज़रूरत नहीं है। तो जितने भी हाइड्रोफाइट है उसमें क्या होगा? तो रूट और स्टोमेटा जो है नहीं होगा उसमें, मतलब वेल डेवलप नहीं होगा, लगभग नहीं के बराबर होगा। ठीक है, तो एक्वाटिक प्लांट को बोलते हैं हाइड्रोफाइट। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? आंसर ए हो जाएगा। Next question, niche of a species is, यानी कि नीके क्या बोलेंगे? जिस हैबिटेट में रह रहा है और वो जहाँ पे रह के उस हैबिटेट में रह के जो फंक्शनल रोल प्ले करता है उसी को हम उसका नीके बोलेंगे। तो उसी हिसाब से आंसर को चूज़ कीजिए। पहला ऑप्शन क्या लिखा हुआ है? प्लेस ऑफ लिविंग, गलत बात, वहाँ उसका क्या फंक्शनल रोल है उसी को नीके बोलेंगे।
Specific function and competitive power, तो आपका राइट आंसर ये नहीं होगा। नेक्स्ट देखो, कॉम्पिटिटिव पावर से नहीं है, नहीं है, नहीं है, नहीं, फंक्शन तो है लेकिन कॉम्पिटिटिव पावर से कोई मतलब नहीं है। उस हैबिटेट में उसका क्या फंक्शन है, तो यही आंसर हो जाएगा, डी सी नंबर आंसर हो जाएगा कि हैबिटेट में उसका क्या स्पेसिफिक फंक्शन है वही उसका नीचे कहलाएगा, तो आंसर हो जाएगा सी। देखिए कितना बार क्वेश्चन पूछा है, सीबीएसई मतलब NEET की बात कर रहा है, एआईपीएमटी पहले हुआ करता था, 1996 में पूछा, एफ ए एफएमसी में 1999 में पूछा, डीपीएमटी में 2001 में पूछा, 2009 में पूछा, उड़ीसा में 2013 में पूछा। तो मैक्सिमम चांसेस है कि ये सब क्वेश्चन रिपीट होते हैं, इसमें वीवीआई मार लो, ठीक है। जो जो बोल रहे हैं कि मैक्सिमम चांस है पूछने का, तो याद रखिएगा उनमें से कुछ ना कुछ क्वेश्चन आ ही जाएगा आपका NEET का एग्जाम में, ठीक है। अब है बेंथोइक जोन, बेंथोइक एनिमल लाइव, यानी कि वाटर का सबसे, यानी कि समुद्र का सबसे नीचे वाला तल जहाँ पे सनलाइट तक नहीं पहुँच पाती है, उसको क्या बोलते हैं, बेंथोक, बेंथोइक, बेंथिक जोन बोलते हैं। तो वहाँ पे जो एनिमल रहता है, डीप सी कहने का मतलब सबसे नीचे वाला पार्ट, तो उसको क्या बोलेंगे, बेंथोइक एनिमल बोलेंगे। तो इसका मतलब क्या हुआ, डिप्स इन सी, आंसर हो गया A. Okay, next question, viviparity. Viviparity मतलब क्या होता है, यानी एक होता है ओविपेरस, एक होता है वीवीपेरस। ओविपेरस जो अंडे देते हैं, वीवीपेरस जो डायरेक्ट बच्चे को जन्म देते हैं। बोला viviparity and pneumatophore are features of, भाई साहब ये तो प्लांट है, प्लांट डायरेक्ट बच्चे कैसे देंगे? तो होता क्या है कि जो हेलोफाइट होते, हेलोफाइल होते हैं, हेलोफाइट होते हैं, यानी कि जिसमें नेमेटोफोर जिसके द्वारा क्या करता है वो गैसियस एक्सचेंज करता है, वह यह एक रूट होता है जो मिट्टी से ऊपर उठा हुआ रहता है, जो नेमेटोफोर, जो उसको नेमेटोफोर बोलेंगे, उसमें गैसेस एक्सचेंज होता है। ये कहाँ पे पाया जाएगा, सॉल्टी एरिया में पाया जाएगा। उसका सीड अगर सॉल्टी एरिया के मिट्टी में पड़ जाए तो उसका डिहाइड्रेशन हो जाएगा और वो सीड मर जाएगा। इसीलिए किसी का, किसी तरह इसका सीड जो है, नेमेटोफोर का सीड जो है, उसके ब्रांच में ग्रो करता है, फिर ब्रांच से गिर के नीचे मिट्टी पे आ जाता है और वहाँ पे वो जाके नया प्लांट बन जाता है। इसीलिए इसको वीवी पैरिटी बोलेंगे, ठीक है, ना कि डायरेक्ट बच्चे देता है, इसीलिए बोलेंगे, ठीक है। तो मैक्सिमम चांस है ये क्वेश्चन पूछने का, तो इसीलिए ये क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा हेलोफाइट्स।
Next question, hibernation occurring in certain animal is, तो हाइबरनेशन किसमें होगा? तो ये आपका आंसर हो जाएगा पीरियोडिक होगा। कैसा होगा? ये पीरियोडिक होगा। Next question, which one is exclusive xerophytic adaptation, मतलब वो सिर्फ और सिर्फ जीरोफाइटिक एडेप्टेशन के लिए ही वैलिड है। Absence of stomata, long root, हाँ तो ये एब्सेंस ऑफ स्टोमाटा नहीं, ये स्टोमाटा एब्सेंस किस में भी होता है? प्लांट के हाइड्रोफाइट में भी होता है, ठीक है, तो इसीलिए वो एक्सक्लूसिव नहीं है। एक्सक्लूसिव मतलब खास होना चाहिए। तो लॉन्ग टैप रूट सिस्टम, देखो टैप रूट सिस्टम लॉन्ग होगा तभी तो मिट्टी के बहुत अंदर से पानी को ऑब्जर्व करेगा, क्योंकि जेरोफाइट में क्या होता है, डेजर्ट में क्या होता है, पानी की कमी होता है, उसको पानी चाहिए तो वो अंदर तक जो है बहुत बड़ा टैप रूट बनाएगा और बहुत ही अंदर से पानी को एब्जॉर्ब करेगा, ठीक है। अब स्पेंडिकुलर लीफ, स्पाइन, ये सब तो इसमें भी होता है, आ, क्या बोलता है, टेरेस्ट्रियल प्लांट में भी होता है, तो इसीलिए ये नहीं होगा, आंसर बी हो जाएगा। अब असर्शन रीजन देखिए, देखिए यहाँ पे क्या कह रहा है कि given below are assertion and reason, point out if both are true, अगर दोनों सही है, with reason being correct explanation of A, यानी ए भी सही है बी भी सही है, और ए बी जो है ए का करेक्ट एक्सप्लेनेशन देता है, तो उसको उसके लिए हम ए मारेंगे आंसर, ठीक है। Both are true but reason not correct, तो बी मारेंगे। उसके बाद assertion is true but reason is wrong, तो सी मारेंगे, और दोनों रॉन्ग होगा तो डी मारेंगे, ठीक है। तो देखिए असर्शन पढ़िए सबसे पहले, cold blooded animal have no fat layer, बिल्कुल सही बात है, जो कोल्ड ब्लडेड एनिमल है उसके पास कोई फैट लेयर नहीं होता है, ठीक है। एंड नेक्स्ट रीजन देखिए, cold blooded animals use their fat for metabolism process during the hibernation, बिल्कुल सही बात है, जब वो हाइबरनेशन में चला जाता है तो वो कुछ तो खाना खाएगा नहीं, तो वो कैसे जिएगा, तो उसका जो फैट है उसी को तोड़ता है, उसी का ग्लूकोज यूज़ करता है, तो उसी से वो जिंदा रहता है। तो मतलब क्या है कि इसके एसर्शन जो है सही है, रीज़न भी सही है, बट रीज़न जो है करेक्ट एक्सप्लेनेशन देता है ए का, इसीलिए आंसर क्या हो जाएगा, A. Next question, soil best suited for plant growth, यानी प्लांट ग्रोथ के लिए सबसे अच्छा सॉइल कौन सा है, तो वो होता है क्ले, लोम सॉइल। उसके बाद good soil is the good soil is the one which, यानी गुड सॉइल किसको बोलेंगे, अलाउ वाटर टू परकोलेट, यानी जमा होना, ठीक है, स्लोली, तो इसी को बोलेंगे क्या, गुड सॉइल का ये कैरेक्टरिस्टिक है, याद करें, याद किया हुआ होगा आपका, आंसर ये सही है। लिस्ट पोरस सॉइल is, सबसे कम पोरस कौन है, जिसका पार्टिकल साइज बहुत छोटा है, वही लिस्ट पोरस होगा, ठीक है, तो आंसर हो जाएगा आपका ए, clay soil.
नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है deep black soil is productive due to high proportion of. तो बोलता है deep black soil is productive, यानी जो डीप ब्लैक सॉइल होता है, ह्यूमस सॉइल जो होता है बहुत ही प्रोडक्टिव होता है, उसमें ज़्यादा खेती वगैरह आराम से होता है। तो उसमें होता क्या है, तो उसमें क्ले सॉइल होता है और ह्यूमस होता है। तो आंसर हो गया आपका सी। अगला question, humus is important for plant growing as it as. तो ह्यूमस में क्या होता है जो प्लांट ग्रोथ के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है? तो आपका आंसर है, तो देखते हैं one by one. Made of dead organic matter, बिल्कुल गलत बात है। ये जो है जो लीटर फॉल से बनता है, नहीं पत्ते उत्ते गिर जाते हैं, सड़ जाते हैं, उससे ह्यूमस बनता है। ड्राई फ्रॉम लीफ, ये भी, ये तो सही है। अगला पॉइंट देखिए, ये बोल रहा है कि ग्रोइंग क्यों होता है ज़्यादा, तो उसके लिए हमको आंसर देना है। ऐसे देखा जाए तो ह्यूमस के लिए दोनों ही सही है। अब सी नंबर है रिच इन न्यूट्रिएंट, तो ह्यूमस वाले जो ह्यूमस जो होते हैं उसमें न्यूट्रिएंट बहुत ज़्यादा होते हैं। And increase water holding capacity, और वाटर को होल्ड करके ज़्यादा देर तक रख सकता है ह्यूमस सॉइल जो होता है, इसीलिए यही आंसर आपका सही होगा। इसीलिए क्या होता है, ह्यूमस जो है इम्पोर्टेंट है प्लांट के ग्रोथ के लिए। क्यों? क्योंकि उसमें न्यूट्रिएंट ज़्यादा है, उसमें वाटर होल्डिंग कैपेसिटी ज़्यादा है, और जिसमें न्यूट्रिएंट ज़्यादा होता है, वाटर होल्डिंग कैपेसिटी ज़्यादा होता है, उसमें प्लांट ग्रोथ ज़्यादा करता है। आंसर सी हो गया। अगला क्वेश्चन बोलो, the sphere of living matter found on the surface of earth comprises. तो एक है lithosphere, hydrosphere, atmosphere, biosphere, all this बिल्कुल सही बात है, लिथोस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर, एटमॉस्फेयर सबको मिला के हम बायोस्फीयर बोलते हैं, इसीलिए ऑल this above जो है डी नंबर सही है। देखिए कितना बार क्वेश्चन को इसको रिपीट किया है, एम्स में पूछा दो बार पूछा, एम पी पी एम टी में दो बार चार बार पूछा, एंड सी पी एम टी में एक बार पूछा, बी एच यू में दो बार पूछा, पंजाब पी एम टी में एक बार पूछा, ए एम यू में दो दो हज़ार पाँच में पूछा। यह क्वेश्चन जो है NEET में ही पूछा है और आगे आने की संभावना है, मैक्सिमम है, तो डी नंबर आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन सेम क्वेश्चन है, क्या बायोस्फीयर मेड अप हो, तो बायोस्फीयर किससे बना हुआ है, इसी क्वेश्चन को घुमा घुमा के पूछ रहा है। तो उसमें क्या क्या होगा बताइए, लिविंग बीइंग होगा, लिथोस्फीयर होगा, हाइड्रोस्फीयर होगा, एटमॉस्फेयर होगा, बिल्कुल सही बात है, तो आंसर हो जाएगा बी आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, रूट के एब्सेंट इन, रूट के अब किसमें नहीं होगा, तो जिसमें रूट डेवलप कम रहेगा, तो हाइड्रोफाइट में रूट डेवलप कम होता है। हाइड्रोफाइट किसको बोलते हैं, जो ऐसे प्लांट जो आ, जो वाटर पे ग्रो करता है, तो उसमें रूट कैप नहीं होता है, ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा बी।
Next question, plant growing in saline soil, यानी नमकीन पान मिट्टी में प्लांट ग्रो करता है, and high concentration of salt, तो नमकीन पानी है, सॉइल है, उसमें सॉल्ट का कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा है, तो उसमें कौन सा प्लांट ग्रो करता है, तो उसको निमाटोफोर वाला प्लांट जो बोल रहे थे, ठीक है, उस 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 प्लांट को बोलते हैं हेलोफाइट्स। क्या बोलेंगे? हेलोफाइट्स। तो आंसर हो गया आपका B. Next question, root system is pure poorly develop, तो रूट सिस्टम जो एक्वाटिक प्लांट है उसमें पुअरली डेवलप रहेगा, यानी हाइड्रोफाइट, जितने भी एक्वाटिक प्लांट है उसको हाइड्रोफाइट बोलते हैं, यानी प्लांट जो है ऐसे प्लांट जो वाटर में ग्रो करता है। तो इनमें से कौन सा प्लांट है जो वाटर में ग्रो करता है, तो वो है हाइड्रीला। हाइड्रीला कहाँ पे ग्रो करता है? वाटर में आहे, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? बी। अब देखिए यहाँ पे कुछ मैच द कॉलम है, कॉलम को मैच मैच करना है और बताना है। केमोफ्लेज, तो केमोफ्लेज कौन करता है? तो बटरफ्लाई, मोनार्क बटरफ्लाई, एनसीईआरटी का लाइन है ये, ठीक है। तो एक का तीन कहाँ है? एक का तीन बी में है एंड एंड किस में है? बी में और ई में है, ठीक है। तो कैमोफ्लेज जो है एंड प्रेइंग मेंट्स, एक मिनट, बी का तीन, बटरफ्लाई मिमिक्री, मिमिक्री कौन करता है? एक सेकेंड एक सेकेंड, कैमोफ्लेज जो है प्रेइंग मेंटेन, यानी कि प्रे से बचने के लिए जो किया जाता है, ठीक है, यानी प्रीडेटर से बचने के लिए कैमोफ्लेज किया जाता है। कैमोफ्लेज क्या होता है कि जैसा सराउंडिंग है वैसा कलर अपना बना लेना है और छुप जाना है। जिस तरह क्या होता है, घास भूस, घास जो है ग्रीन कलर का होता है, तो उसी तरह टिड्डा भी ग्रीन हो जाता है और घास में छुप जाता है, ताकि उसको जो प्रेडेटर है, कोई भी बर्ड्स है, उसको नहीं देख पाए और खा नहीं पाए। तो एक का चार हो जाएगा, एक का चार हो जाएगा। तो एक का चार बी का देखो, मिमिक्री किसमें होता है? मोनार्क बटरफ्लाई में। ये क्या करता है, एक पॉइजनस वीड को एक्वायर कर लेता है लार्वल स्टेज में, ठीक है, जिससे क्या हो जाएगा, उसको ग्रेजिंग एनिमल खाए नहीं। तो मोनार्क बटर ग्रेजिंग एनिमल नहीं, जो ये कोई भी उस जो उसका प्रीडेटर है उसको खाए नहीं। तो यानी कि बी का आंसर, बी के लिए क्या हो जाएगा, तीन नंबर हो जाएगा। तो देखिए तो बी के लिए तीन कहाँ कहाँ है, यहाँ पे आंसर कहाँ पे है, बाकी सब में मिल रहा है, ऐसा क्या नहीं मिल रहा है। बी के लिए चार दिया है, यहाँ वन दिया हुआ है, यहाँ चार दिया हुआ है, सिर्फ डी में ही सही है। तो आंसर बाकी मिलाना नहीं है, वो डायरेक्ट आंसर सी हो जाएगा, सी डी हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखो नेमेटोफोर अकर्स इन, नेमेटोफोर कहाँ होता है, तो हाइड्रो हेलोफाइट्स में होता है, जो सॉल्टी यानी कि सॉल्ट वाला सॉइल होता है। आंसर ए हो गया।
ये ग्राफ दिया हुआ है इंटरनल लेवल एक्सटर्नल लेवल, ठीक है। ये वाला इसको आप याद कर लीजिएगा देख के, इसमें एनसीईआरटी में इसको बोलते हैं कन, आ, क्या बोलते हैं इसको, कन्फर्मर। तो याद रखेंगे डी बी क्या कन्फर्मर कहाँ है, बी में कन्फर्मर है। ए क्या है, ए को बोलते हैं रेगुलेटर, ठीक है, और बी सी को बोलते हैं पार्शियल रेगुलेटर। आंसर सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, match the column and find the correct option. Deer, snail, zooplanktons and seed. Seed dormancy होता है तो डी के लिए आर, डी के लिए आर सब में है, ये नहीं है, मतलब या तो बी होगा या तो सी होगा या डी या ई होगा, ए तो नहीं होगा, कतई नहीं होगा। जू प्लांक्टन्स जो होता है, जू प्लांक्टन्स वो क्या करता है, डाइपॉज, डाइपोज करता है ना जू प्लांक्टन्स। एक सेकेंड, हाँ पहले ये देख लीजिए, बेयर जो है हाइबरनेशन में जाता है। बेयर किस में आता है, हाइबरनेशन में, जो यानी पोलर रीजन वाले में है। तो देखिए ए का क्यू नंबर, ए का क्यू इसमें है और इसमें है, तो इसका मतलब ये भी नहीं होगा, सी भी नहीं होगा, ए भी नहीं होगा, बी या फिर बी, बी, हाँ बी, ये भी नहीं होगा, ई भी नहीं होगा, या तो बी होगा या तो डी होगा। चलिए स्नेल क्या करता है, स्नेल, तो स्नेल क्या करता है, स्नेल एस्टिवेशन में आता है, जूप्लांक्टन्स डायपोज में आता है। मिल गया आंसर, मिल गया। कौन सा आंसर है, आंसर डी है आपका। कहाँ गया आंसर, डी है। इस तरह से मिलाना है और उसका आंसर को लिखना है, ठीक है। अब देखिए ब्रायोफाइलम है, नेलुम्बो है, पिस्टिया है एंड पोटेमो जेटोन है, ठीक है। तो देखिए कि ब्रायोफाइलम क्या करता है, एक ऑप्शन मिलाते हैं पहले, क्यूटिकल एब्सेंट नहीं, हाई रेट ऑफ ट्रांसपिरेशन नहीं, and water is stored in the form of mucilage बिल्कुल नहीं, राइजोम स्टेम नहीं, balancing root have root pocket and place root. यानी कि ये यह क्वेश्चन जो है बहुत ही एक्स्ट्रा है, मैक्सिमम चांस है कि ये क्वेश्चन नहीं पूछेगा आपको, ठीक है। फिर भी करा दिए हैं, देख लीजिए। तो ए का याद रखेंगे, ब्रायोफाइलम क्या करता है, तीसरा होगा, ए का तीन, मतलब क्या, water is store in the form of mucilage, ठीक है। एंड बी का फोर हो जाएगा नेलुम्बो, यानी कि राइजोम स्टेम होता है। एंड पी का, सी का क्या होगा, सी का फाइव हो जाएगा, सी का फाइव हो जाएगा। Balancing root have root pockets in the in place of root caps. And D का, डी का क्या होगा, डी का हो जाएगा वन, क्यूटिकल एब्सेंट।
तो आंसर हो गया A. Next question, very very important question, इसका हर एक लाइन इंपॉर्टेंट है, याद कर लीजिएगा, कॉपी में लिख लिख लीजिएगा इसको, ठीक है, नोट्स देके कहीं ना कहीं पे। बर्गमैन रूल क्या होता है, ग्लोगर रूल क्या होता है, एलेंस रूल क्या होता है, जॉर्डन रूल्स क्या होता है। हम लोग सिर्फ एलेंस रूल जानते हैं, बाकी सब नहीं जानते हैं, ठीक है, इसलिए सबको लिख लेना है। एलेंस रूल होता है जो कोल्डर क्लाइमेट, कोल्डर रीजन में क्या होता है कि उसका जो लिम्स डिजीज होते हैं बहुत छोटे छोटे होते हैं, ताकि हीट लॉस कम कर सके, ठीक है। तो देखते हैं, पहले हम वही मिलाते हैं, मिलान करते हैं। सी का देखो क्या होगा, पिगमेंटेशन ऑफ इसके नहीं, मेटाबॉलिक रेट नहीं, नंबर ऑफ वर्टिब्रेट बोन नहीं, bony body size, size of extremities body part, हाँ एक्सट्रीमाइज बॉडी पार्ट उसी को बोलते हैं, एयर ये सब जो है, नोज़ है या फिर हैंड है, इसे को बोलते हैं। तो यानी कि सी का क्या हो जाएगा आपका, सी का हो जाएगा फाइव। कहाँ पे सी का फाइव है, सी का फाइव कहाँ पे है, यहाँ पे ये दोनों में है, ठीक है। एंड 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 अब ए देखो ए का चार फोर दोनों में है, सब में है, तो इसमें नहीं हमको कंपेयर करना है, वन भी कंपेयर नहीं करना है, तो हमें कंपेयर करना है ये दोनों में, ठीक है, कि यानी कि डी में दो हो गया तीन होगा डी का। जॉर्डन रूल क्या होता है, जॉर्डन रूल जो number of vertebrate, number of vertebrae of the cod cod fish, यही होता है, आंसर हो जाएगा आपका डी, ठीक है। तो आप लिख के याद कर लीजिएगा इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन है साल्वेनिया, लाइकेन, राइजोफोरा, यूटिले यू, क्या लिखा है, यूटिकुलेरिया, ठीक है। तो आप देखिएगा, तो मिलान कीजिए, मिलान क्या करेंगे कि साल्वेनिया क्या होता है, तो साल्वेनिया को जो है हेट्रोस्पोरस प्लांट है, ये क्या है, हेट्रोस्पोरस प्लांट है। आपको प्लांट प्लांट यानी कि प्लांट किंगडम से भी यहाँ पे इसका आंसर मिलेगा, एक का हो जाएगा क्या तीन। अब बी का देखो, लाइकेन जो है, लाइकेन क्या है, लाइकेन क्या करता है, सॉइल फॉर्मेशन करता है, रॉक के चट्टान के साथ मिल गए, ठीक है। एंड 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 सी का फाइव हो जाएगा, तब सी का फाइव हो जाएगा, ठीक है। कैसे, राइजोफोरा, हेलोफाइट्स होता ही हम जानते हैं, हेलोफाइट जो राइजोफोरा जो नेमाटोफोर होता है उसमें, ठीक है, जिससे क्या होता है, गैसेस एक्सचेंज होता है, ठीक है। यानी कहने का मतलब ये है जो सॉल्टी एरिया में पाया जाता है उसमें राइ, वो राइजोफोरा है, राइजोफोरा में नेमेटोफोर होता है, उस रूट का नाम है बस, और कुछ नहीं है। तो आंसर हो जाएगा डी आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये भी एक्स्ट्रा क्वेश्चन है, चांसेस है कि नहीं है पूछेगा ये। बुक में क्वेश्चन देखे तो हम सोचे चलो एक बार बना ही देते हैं, क्या पता पूछ ले सबसे यहाँ, क्योंकि यह वाला ऑप्शन जो है आपका एनसीईआरटी में, बाकी सब नहीं है, इसीलिए बोल रहे हैं कि नहीं पूछेगा, तो इसकी वजह से पूछ सकता है बस, ठीक है। देखो पहला ऑप्शन क्या है, कंगारू रेट। कंगारू रेट के लिए हम लोग क्या पढ़े हैं कि ये ऑक्सीडेशन ऑफ फैट या फिर क्या लिखा है, कंगारू रेट जो है क्या करता है? सॉल्ट स्क्रेटिंग ग्लैंड नहीं, chloride secreting gland, secreting secreting gland, water cell in rumen, salt secreting gland, oxidation of fat to the generate water. Okay, एकदम ही ये जज्बात बदलने वाला क्वेश्चन है। तो एक का आपका हो जाएगा तीन, salt secreting glands, and B का क्या हो जाएगा? टर्टल। टर्टल का क्या हो जाएगा बताइए? टर्टल का हो जाएगा हम्म oxidation of fat to generate water. तो इसका आंसर हो जाएगा डी आपका, क्या हो जाएगा? डी। याद कर लीजिएगा इसको देख के, वैसे नहीं पूछेगा क्वेश्चन वो, ठीक है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, which one is refers to Allen's rule, ये वाला क्वेश्चन पूछेगा, वीवीआई है। तो एलेंस रूल में क्या होता है? If stressful condition are located और remain only for a short duration and organism either migrate और सस्पेंड इट्स सेल्फ। गलत बात है, ऐसा नहीं है। नेक्स्ट देखो, mammals from colder climate have shorter ear limbs to minimise the heat loss. बिल्कुल सही, यही चीज़ हम चिल्ला चिल्ला के बोल रहे थे कि जो भी कोल्डर क्लाइमेट में रहने वाले एनिमल्स है उसका एयर लिम्स डिजीज वगैरह जो है छोटा होगा। क्यों होगा? ताकि वाटर लॉस कम हो सके और बॉडी साइज बड़ा होगा उसका। आंसर भी होगा। तो यहाँ तक होता है ख़त्म। Thank you for watching.